हेलो गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आई होप आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे। आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल में। मेरे सभी मित्र मस्त और स्वस्थ होंगे इसी उम्मीद और आशा के साथ में आज की वीडियो की शुरुआत करें फ्रेंड्स। अभी शाम के जो है पाँच बजे हैं और जो है बिल्कुल भी धूप नहीं आ रही है। एक हफ्ता हो चुका है दोस्तों हमारे यहाँ पर, एक हफ्ते से ऊपर हो चुका है, ठंड बहुत अधिक हो चुकी है, तो बिल्कुल भी जो है terrace पर आने का जो है दिल नहीं कर रहा है अभी इस वक्त में, और जो है काम भी कुछ नहीं कर पा रहे हैं terrace में क्योंकि धूप नहीं आ रही है। धूप के कारण जो है जो है प्लांट्स की भी हालत कुछ इसी प्रकार से है क्योंकि इनमें ओस गिर रही है दोस्तों। और इस तरीके से अगर आपके फ्लावर सूख रहे हैं तो उनको आप सब निकाल दीजिए, ये देखिए, और ये इस तरीके से निकाल देने चाहिए। और यहाँ पर ये देखिए गुलदाउदी, तो दोस्तों ये कैरेंडुला में भी फ्लावरिंग हो रही है, ये देखिए बहुत खूबसूरती के साथ जो है ये प्लांट ग्रो कर रहा है इस वक्त में। और ये देखिए यहाँ पर ये प्राइम रोज़ में भी बहुत अच्छे से फ्लावर आ रहे हैं, पिटोनिया में भी बहुत अच्छे से फ्लावर आ रहे हैं। और इस तरीके से अगर फ्लावर सूख जाए दोस्तों तो उनको आप निकालते रहिए समय समय पे। तो ये देखिए मैं जो दो तीन दिन से नहीं आई हूँ terrace पर क्योंकि धूप बहुत <laughs> सॉरी धूप नहीं निकल पा रही है और तबीयत भी थोड़ी डाउन थी, कोल्ड वगैरह हो रहा था, तो इसको इस वजह से भी मैं थोड़ा अवॉइड कर रही थी terrace पर आना क्योंकि मुझे लगा कि तबीयत जो है कुछ और ज़्यादा ना ख़राब हो जाए, तो इसीलिए जो है अवॉइड कर रही थी terrace पर आना। तो ये देखिए इस तरीके से अगर पत्ते वगैरह जो है पीले पड़ रहे हैं तो उनको समय समय पे आप निकालते रहिए दोस्तों। फ्लावर अगर सूख जाए तो वो भी आप निकालते रहिए। तो इस तरीके से। और ये मैं कुछ भी नहीं फेंकती हूँ दोस्तों, मैं आपको जो है दिखाऊंगी कि ये मैं कहाँ फेंकती हूँ उसको। आप जानते हैं दोस्तों कि मैं जो है कंपोस्टिंग बनाती हूँ, यानी compost बनाती हूँ, तो terrace का हो या kitchen का कोई भी कचरा मैं बिल्कुल भी नहीं फेंकती हूँ। तो देखिए देख लेते हैं कि ये जो कचरा है ये कहाँ जाएगा। ये देखिए दोस्तों, ये ये बहुत ही कीमती है कचरा terrace से निकलने वाला और रसोई से निकलने वाला। ये देखिए ये है मेरा compost बिन। ये देखिए ये 25 लीटर की मेरी बाल्टी है दोस्तों, और इसी में ही मैं सारे घर का kitchen waste अपना डालती रहती हूँ। और ये देखिए छत से निकले हुए सूखे डंडे, पत्ते, टहनियाँ, कुछ भी होता है वो सब मैं इसमें डालती रहती हूँ। ये मूंगफली है दोस्तों, ये देखिए अभी जो है हमारे यहाँ पर जो है सर्दियों में बहुत अधिक मूंगफली खाई जा रही होगी दोस्तों, हर घर में ही खाई जा रही होगी। तो आप उन मूंगफलियों को भी मत फेंकिए, उनको अपने compost बिन में आप डाल लीजिए या आप उसका फर्टिलाइज़र बना लीजिए। और ये बहुत अच्छी जो है न्यूट्रिएंट से भरी भरपूर है दोस्तों, तो उनको भी आप मत फेंकिए। देखिए पूरा बीन में मैंने ये डाल रखी है। और मेरे घर में अभी सर्दियों में जो है ये बहुत अधिक मात्रा में जो है खाई जा रही है मूंगफलियाँ, तो ये मूंगफली मैं फेंकती नहीं हूँ, इसको मैं अपने compost बिन में डालती रहती हूँ। तो ये मेरा compost बिन जो है लगभग लगभग भरने वाला है दोस्तों। ये कई महीनों का है, ये एक दिन का कचरा नहीं है, ये कई दिनों से इकट्ठा किया हुआ कचरा है। देखिए इसमें ये मटर के छिलके भी आपको दिखाई दे रहे हैं। ये मैंने कटाई छटाई करी थी पौधों की, उसके पत्ते टहनियाँ हैं वो भी मैंने इसमें डाल दी हैं। ये मटर के छिलके हैं, ये प्याज के छिलके हैं। ये देखिए ये प्याज ख़राब हो गया था तो ये भी मैंने इसमें डाल दिया है दोस्तों। इसमें आप अंडे के छिलके भी डाल सकते हैं। आप इसमें जो है ये देखिए सूखे पत्ते हैं, ये देखिए ये खाद जो है तैयार हो रही है दोस्तों, ये देखिए ये सड़ रही है, गल रही है, ये देखिए। किसी ने मुझे जो है मैसेज किया था कि मैडम आप जो है ग्लव्स वगैरह पहन लीजिए, तो मेरे पास दरअसल ग्लव्स अभी है नहीं दोस्तों, तो इसीलिए जो है मैं हाथ से ही जो आपको दिखा देती हूँ। तो आप जो है इसको अपने मत लीजिए कि मैं ग्लव्स नहीं पहन पाई हूँ, तो अभी है नहीं मेरे पास में, इसलिए नहीं पहन पाई हूँ, लेकिन मैंने आपकी बात को जो है माना है कि आप सही कह रहे हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये जो है compost इसमें तैयार हो रही है, ये देखिए इसी तरीके से compost बनती है दोस्तों। ये देखिए ये काला सोना है हमारे terrace के लिए दोस्तों, हमारे प्लांट्स के लिए ये बहुत अच्छी खाद है। ये देखिए, और मैं अपनी वीडियो में आपसे अक्सर शेयर करती रहती हूँ कि मैं इस भी कचरे को फेंकती नहीं हूँ, मेथी के डंडे हों या गोभी के डंडे हों। तो ये देखिए ये बन रही है खाद ये, और ये देखिए दोस्तों नीचे जो है बन रही है, ये देखिए पूरा, ये देखिए बहुत अच्छी, ये देखिए ये कितनी सारी खाद बन रही है। और मैंने अभी वीडियो भी आप लोगों से शेयर किया था, मैंने तैयार की थी, मैंने खाद को छान के जो है मेरे पास कम से कम नहीं भी तो दोस्तों 10 किलो के करीबन जो है, 8 से 9 किलो के करीबन खाद जो है रेडी हो गई थी इस 25 लीटर की बाल्टी से। ये देखिए तो ये जो है, और उसके बाद दोस्तों ये मेरा छत्ता वेस्ट है, यानी जो भी बॉटल्स वगैरह होती हैं वो सब हैं। और भी मैं आपको दिखाती हूँ। उसके अलावा मैंने अभी जो किचन वेस्ट का यूज़ और भी किया है कहीं जगह पे। ये टमाटर के दो पौधे थे, ये मैंने किचन वेस्ट पे लगाए हैं। मैं बहुत सारे पौधे किचन वेस्ट पर लगा चुकी हूँ दोस्तों, और बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। ये देखिए ये भी जो है मैंने किचन वेस्ट के ऊपर लगाया है, ये भी मैंने किचन वेस्ट के ऊपर लगाया है। टमाटर का पौधा है दोस्तों, ये दोनों पौधे, चार पौधे अभी मैंने रिसेंटली लगाए हैं टमाटर के, जो कि किचन वेस्ट के ऊपर लगाए हैं। उसके अलावा ये देखिए जो आप ये पीछे बाल्टी देख रहे हैं दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं ये इतनी बड़ी राई हो रही है इसमें। ये देखिए आप राई की ग्रोथ देख सकते हैं। और वो देखिए दो टमाटर के पौधे, ये भी मैंने किचन वेस्ट के ऊपर लगाए हैं। ये इतने सारे जो आप यहाँ पर देख रहे हैं टमाटर के पौधे, ये बैगन के पौधे, ये सब मैंने किचन वेस्ट के ऊपर लगाए हैं। ये गमले मैंने किचन वेस्ट के ऊपर भरे हैं, उसके ऊपर मिट्टी की लेयर डाल के ये मैंने पौधे लगाए हैं। आप ग्रोथ देखिए दोस्तों टमाटर के पौधे की, ये देखिए। और भी मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए। और कई बार क्या होता है दोस्तों, मेरे पास टाइम का थोड़ा रहता है कि नहीं है समय या क्या, तो मैं इस तरीके से भी डाल जाती हूँ। ये देखिए ये किचन वेस्ट मैं इस तरीके से गमले में डाल जाती हूँ। ये देखिए, ये देखिए इसमें आपको दिखाई दे रहे होंगे ये मटर के छिलके हैं, ये देखिए प्याज के छिलके हैं। और जो हम आटा छानते हैं ना दोस्तों, आटा छानने के बाद चोकर निकलता है इस तरीके से, ये चोकर, वो चोकर भी मैं इसमें डाल देती हूँ। ये देखिए ये, और इस तरीके से ये, ये मेरी खाद बन रही है। ये देखिए दोस्तों, आप देखिए ये, और यहाँ पर भी ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए ये मटर के छिलके हैं और चाय पत्ती भी आपको नज़र आ रही होगी। अच्छा, टमाटर के पौधों के लिए दोस्तों चाय पत्ती बहुत अच्छी खाद है। तो आप अभी सर्दियों में हमारे घर में रोज़ाना चाय बन रही होगी, कम से कम नहीं भी तो 4 से 5 बार हमारे घर में चाय बन रही होगी। और वो चाय जो है अगर आप इकट्ठा करते हैं तो लगभग लगभग एक कटोरी के करीबन आपकी चाय निकल जाती है। वेस्ट चाय, चाय तो हम पी लेते हैं, लेकिन उसके बाद जो निकलता है चाय पत्ती, वो एक कटोरी के करीबन निकल जाती है, क्योंकि ठंड ठंड है, ठंड में बहुत अधिक चाय बन रही है हमारे घर में। तो उस चाय पत्ती को आप बिल्कुल मत फेंकें दोस्तों, उसको सुखा लें, उसको ड्राई कर लें और उसके बाद अपने टमाटर के पौधों में आप बेझिझक होकर दीजिए दोस्तों, बहुत अच्छा रिजल्ट आपको मिलने वाला है चाय पत्ती का। तो चाय पत्ती आप ज़्यादा से ज़्यादा खाद बनाइए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने प्लांट्स में दीजिए, प्लांट्स बहुत हेल्दी रहेंगे और रिजल्ट भी आपको बहुत अच्छा मिलेगा। तो ये देखिए मेरे प्लांट की ग्रोथ आप देख सकते हैं कितनी अच्छी, कितना हरा भरा मेरा पौधा है। दोनों ही प्लांट, ये देखिए ये किचन वेस्ट पर लगे हुए पौधे हैं मेरे, ये देखिए। और जो नॉर्मल मैंने मिट्टी में लगाए हैं दोस्तों, आप उसकी ग्रोथ देखिए, और जो मैंने किचन वेस्ट में लगाए हैं आप उसकी ग्रोथ देखिए, दोनों को देखिए आप। और यहाँ पर भी मैंने किचन वेस्ट में ये जो गमला तैयार किया था दोस्तों, इसका वीडियो भी मैंने शेयर किया है। वो बैगन का पौधा है, उसको भी मैंने किचन वेस्ट पर लगाया है। अभी इसमें मैंने गमले में किचन वेस्ट डाला है, इसमें भी डाला है और इसमें भी डाला है। और ये भी देखिए दोस्तों, ये मैंने किचन वेस्ट के ऊपर ही अपना पौधा लगाया है टमाटर का। तो दोस्तों किचन वेस्ट को आप ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करिए अपने terrace पर, उसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा होता है, प्लांट्स बहुत ही हेल्दी बने रहते हैं। तो ये जो है रोज़ाना का ही काम होता है और रोज़ाना जो है किचन का वेस्ट हमारे घर से निकलता है, तो आप उसको बिल्कुल कूड़े कचरे में ना फेंकें, उसका ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग आप अपने terracegarden में कीजिए। और बहुत अच्छी खाद होती है, जो उससे खाद बनती है वो खाद भी बहुत ही अच्छी होती है और वो हमारे घर पर ही तैयार होती है और बहुत ही पोषक तत्वों से भरपूर होती है, हमारे प्लांट्स के लिए वो बहुत अच्छी होती है। तो ये थी फ्रेंड्स मेरी आज की जानकारी और thank you friends, bye, happy gardening.